तो भाइयों, काफ़ी स्टूडेंट का डाउट है कि ALP का एग्जाम सेंटर कहाँ पर पड़ने वाला है, क्योंकि जब हम फॉर्म फिल कर रहे हैं तो उस टाइम पे हमें एग्जाम सेंटर का ऑप्शन ही नहीं दिया गया है। तो दोस्तों, जब आपने फॉर्म फिल किया होगा उसमें सबसे लास्ट में डिक्लेरेशन में आपने प्लेस की जगह पर अपनी सिटी का नाम जरूर दिया होगा। तो ज़्यादातर चांस है कि आपका जो सी बी टी वन एग्ज़ाम है वो उसी सिटी में या फिर उसके आसपास कोई बड़ी सिटी में होने की संभावना है। इसके बाद में अगर आप सी बी टी टू के लिए क्वालिफाई कर जाते हो तो फिर जो आपका C B T two exam है वो जिस आर आर बी से आपने फॉर्म फिल किया है उसी आर आर बी के अंडर होने की संभावना रहती है। बाकी आर आर बी के ऊपर डिपेंड करता है, वो आपका एग्जाम सेंटर कहीं पर भी दे सकते हैं। और रेलवे के किसी भी एग्जाम के लिए आप N C E R T based Kiran publication की जीके की बुक को ले सकते हो, जो कि हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल है।